Dear students, हम बात कर रहे हैं NCERT exercises की और चैप्टर है principles of inheritance and variation. हम इसकी सेवन एक्सरसाइजेस कर चुके हैं, आज हम इसकी लास्ट बची हुई एक्सरसाइजेस करने जा रहे हैं। Question number eight is two heterozygous parents are crossed. If the two loci are linked, what would be the distribution of phenotypic features in F1 generation for a dihybrid cross? मतलब क्या है कि आपको यहाँ पर एक क्रॉस करना है जिसमें हेटेरोजाइगस है पेरेंट्स और उनके जो लोकाई है वो कैसे हैं, वो लिंक्ड है, मतलब लिंकेज से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। फिर आपको ये बताना है कि उनकी फिनोटिपिक डिस्ट्रीब्यूशन जो फीचर्स है वो कैसी रहेगी एफ वन जनरेशन में डाई हाइब्रिड क्रॉस करने के बाद। तो इसके लिए सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि what is linkage. Linkage आपको पता है कि लिंकेज ऐसा फिनोमेनन होता है जिसमें क्या करते हैं, टू और मोर जीन जो होते हैं when they are present on the same chromosome they stay together. जैसे अगर हम बात करें, मान लिया जाए ये एक क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम है और इसमें ये जीन है सपोज करो, तो ये क्या करेंगे, जब ये इनहेरिटेंस होगी तो इनकी संभावना रहेगी कि ये इकट्ठे जाएँगे, तो इस फिनोमेनन को बोलते हैं लिंकेज। तो मैं इसके आंसर की ओर चलता हूं। The linkage is the phenomenon of staying together of two और more genes on the same chromosome. If the genes are located close to each other on the same chromosome, they are inherited together and such genes are called as linked genes. Clear? कि जितने नजदीक होंगे उतने उनके टुगेदर इनहेरिट करने के चांस कैसे होंगे, ज्यादा होंगे, और ऐसे जीन्स को क्या बोला जाता है, लिंक्ड जीन बोला जाता है, और इस फिनोमेनन को बोला जाता है लिंकेज। अब हमारे पास क्वेश्चन पूछा था कि एक डाई हाइब्रिड क्रॉस आपको करना है जिसमें हेटेरोजाइगस पेरेंट लेने। तो देखिए यहाँ पर एक डाई हाइब्रिड क्रॉस किया गया है जिसमें दो कैरेक्टर मतलब इनहेरिटेंस ऑफ टू जीन्स को एक साथ स्टडी करते हैं, that is called as dihybrid cross. तो यहाँ पर हम ले रहे हैं येलो बॉडीड और व्हाइट आइड। तो देखिए यहाँ पर लिंकेज का कंसेप्ट जो है आपको पता है वो मॉर्गन के द्वारा दिया गया है, और यहाँ पर ड्रोसोफिला जो है वो ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर एक्सपेरिमेंटल ऑर्गेनिज्म था उनका। तो जब ये क्रॉस किया गया येलो वाइट और येलो वाइट दोनों हेटेरोजाइगस लिए, तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर जो जीन्स हैं वो क्या है, वो लोक मतलब सेम क्रोमोसोम्स पर लोकेटेड है, क्योंकि उनके लोकाई क्या हैं वो लिंक्ड है। जब लो, लोकाई लिंक्ड है तो ऐसे केसेस में जो पेरेंटल टाइप है उसके संभावना ज्यादा होती है, मतलब रिकम्बिनेंट कम बनेगा। रिकम्बिनेंट कब बनता है, रिकम्बिनेंट बनता है जब उनके बीच की डिस्टेंस ज्यादा हो, क्योंकि आपको पता है मॉर्गन ने भी बताया कि जो रिकम्बिनेशन, की रिकम्बिनेशन की जो फ्रीक्वेंसी होती है that is directly proportional to the distance between genes, but the frequency of linkage और you can say parental type is inversely proportional to the distance between genes on the same chromosome. तो क्या हुआ, in such case the genes are closely associated Hence there will be complete linkage, क्योंकि वो यहाँ क्या बताया कि जो टू लोकाई वो लिंक्ड है, तो यहाँ पे हम केस ले रहे हैं कि उनके बीच में कैसी लिंकेज है, कंप्लीट लिंकेज है। जब कंप्लीट लिंकेज होंगे तो जो एफ वन फिनोटाइप है they may exhibit all the parental characters, तो मतलब वो ज्यादातर पेरेंटल कैरेक्टर एग्जिबिट करेंगे, मतलब पेरेंटल टाइप होंगे। Only yellow white phenotype will be observed, तो ए, ए, कोई दूसरा फिनोटाइप नहीं आएगा हमारे पास, पेरेंटल टाइप ही फिनोटाइप आएगा और उसकी संभावना बहुत ज़्यादा होगी। But in case of incomplete linkage parental type will be slightly more than the recombinant type. तो अगर मान लिया जाए इनकम्प्लीट होती है लिंकेज तो वहाँ पे रिकम्बिनेंट टाइप भी बनेगा, पर फिर भी जो हमारे पास पेरेंटल टाइप है वो थोड़ा रिकम्बिनेंट से कैसा रहता है, वो ज़्यादा रहता है, क्योंकि जब एक क्रोमोसोम्स के ऊपर जीन्स होते हैं तो उनके लिंकेज के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर एट। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। Briefly mention the distribution of T H Morgan in genetics. देखिए T H Morgan, Thomas Hunt Morgan, इनकी क्या कंट्रीब्यूशन है, अभी भी हमने इससे पहले वाले क्वेश्चन में किया। तो सबसे पहले इनकी जो कंट्रीब्यूशन थी वो लिंकेज का कंसेप्ट इन्होंने दिया, और इन्होंने क्या किया, जो क्रोमोसोमल थ्योरी थी उसको एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई किया। और इन्होंने जो काम किया है वो किया है ड्रोसोफिला मेलेनोगेस्टर पर, जिसे फ्रूट फ्लाई के नाम पे, नाम से जाना जाता है। तो अगर हम इसके आंसर की ओर चलें, the contribution of T H Morgan in genetics are, the contributions of T H Morgan in genetics are, number one, according to him, या he gave the concept that genes are located on chromosomes. तो ये मॉर्गन ने बताया कि जो क्रोमोसोम्स होते हैं उन पर क्या लोकेटेड होते हैं, जीन्स होते हैं। मतलब जीन्स किसके ऊपर लोकेटेड होते हैं, क्रोमोसोम्स पे। He studied the concept of mutation, mutation को भी स्टडी किया उन्होंने। And the methodology of chromosomal mapping was also given by T H Morgan. तो देखिए क्या कंट्रीब्यूशन है। एक तो इन्होंने बताया कि genes are located on chromosome, he also studied the mutation and he gave the methodology for chromosome mapping. Chromosome की मैपिंग कैसे होती है इसकी मेथोडोलॉजी भी मॉर्गन ने दी। He also studied the sex linked inheritance and experimentally verified the chromosomal theory of inheritance. He discovered the basis for variation that sexual reproduction produce. मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से वेरिएशंस क्यों आते हैं, इस, इस, इस बेस को भी उन्होंने वेरीफाई, वेरीफाई किया या डिस्कवर किया। और इसके अलावा the frequency of recombination is directly proportional to the distance between genes, ये कंसेप्ट भी उन्होंने क्या किया, उन्हीं के द्वारा दिया गया कि जितनी जीन्स के बीच की डिस्टेंस होगी उतने रिकम्बिनेंट बनने के चांसेस ज़्यादा होंगे, मतलब रिकम्बिनेशन की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी। And as I already I have told you that he he has also introduced और he has also given the concept of linkage. तो ये टी एच मॉर्गन की कंट्रीब्यूशन थी। तो देखिए उन्होंने क्या किया है, उन्होंने बताया कि जो जीन्स होते हैं वो क्रोमोसोम्स पर होते हैं, म्यूटेशन को स्टडी किया, क्रोमोसोम को मैप करने की मेथोडोलॉजी बताई, सेक्स लिंक्ड इन INHERITANCE को स्टडी किया और ये एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई किया कि क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ INHERITANCE होती है। And he also discovered the basis for variation that sexual reproduction produced, and according to him he gave the concept that recombination और recombinant type is directly proportional to the distance between genes, and he introduced the concept of linkage. तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। What is pedigree analysis? Suggest how much an analysis can be useful. Pedigree analysis आपको पता है कि ये किसी एक ट्रेट की हिस्ट्री का पता करने का की एनालिसिस होती है किसी फैमिली में। Now the analysis of INHERITANCE of a specific trait is represented in the family tree over generation. किसी भी एक ट्रेट की जो INHERITANCE होती है उसको जब एक फैमिली ट्री में रिप्रेजेंट करते हैं ओवर the generation, तो इस टेक्निक को कहते हैं pedigree analysis. This study of the family history about the INHERITANCE of a particular trait is called pedigree analysis. मतलब किसी एक फैमिली में किसी एक पर्टिकुलर ट्रेट की INHERITANCE को स्टडी करना क्या कहलाता है, पेडिग्री एनालिसिस कहलाता है। In human genetics it provides strong tool which is utilized to trace the INHERITANCE of a specific trait, abnormality or disease. तो इसका जैसे क्वेश्चन पूछा था कि suggest how much an analysis can be useful, तो ये यूजफुल होती है क्योंकि ये एक टूल है जिससे आप एक स्पेसिफिक ट्रेट की INHERITANCE का पता कर सकते हैं, किसी एबनॉर्मलिटी का पता कर सकते हैं या किसी डिजीज का पता कर सकते हैं। It gives answer that marriage between close relatives is harmful. क्यों हार्मफुल होती है जो क्लोज रिलेटिव के बीच की मैरिज क्यों हार्मफुल होती है, इसका आंसर भी हमें केवल पेडिग्री एनालिसिस से लगता है। It is also useful in research in the field of medical science. तो मेडिकल साइंस में नेचुरली जब एबनॉर्मलिटीज का पता लगेगा, डिजीजेज का पता लगेगा किसी एक फैमिली में, तो बहुत सारी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने में भी मदद मिलेगी। Now the question number 11 is how is sex determined in human beings. बहुत सिंपल क्वेश्चन है और कई बार इसको आप कर भी चुके हैं। जैसे आपको पता है कि ह्यूमन के केस में 23 पेयर्स होते हैं। 23 पेयर्स में से 22 पेयर्स जो होते हैं वो सेम होते हैं, उनको ऑटोसोम्स कहते हैं। केवल एक पेयर डिफरेंट होता है जो कि फीमेल में एक्स एक्स होता है और मेल में वो एक्स वाई होता है। तो हम कह सकते हैं कि ह्यूमंस के केस में क्रोमोसोमल।
टाइप ऑफ सेक्स डिटर्मिनेशन है which is also known as X Y. क्यों एक्स वाई? क्योंकि जो फीमेल है वो तो होमोगैमेटिक है, मतलब वो एक ही टाइप के ओवम बनाती है विद एक्स क्रोमोसोम, जबकि मेल जो होता है वो दो टाइप के स्पर्म बनाता है, एक एक्स क्रोमोसोम के साथ और वाई, अ, क्रोमोसोम के साथ। और जो वाई क्रोमोसोम वाले स्पर्म है वो, अ, डिसाइड करते हैं that the, uh, foetus will be, uh, और the child will be male. क्यों? क्योंकि केवल वाई क्रोमोसोम से ही मेल चाइल्ड बन सकता है, क्योंकि मेल में जो, अ, सेक्स, अ, क्रोमोसोम्स होते हैं वो एक्स वाई होते हैं। Now coming to the answer, human beings have chromosomal type of sex determination. It is X Y type. Out of 23 pairs, 22 pairs called autosomes are exactly same in both males and females. Only one pair of chromosome called sex chromosome is different in males and female. It is XX in female and XY in male. Female produces only one type of ova, while male produces two, uh, two types of sperm, that is sperm with X or Y chromosomes. Sperms with X chromosome produces female child on fertilization, whereas the sperm with Y chromosome, that is the sperm with Y chromosome, produces male child. Thus, it is the genetic makeup of the sperm that determine the sex of the child. कि स्पर्म में एक्स क्रोमोसोम है या वाई क्रोमोसोम है, ये डिसाइड करता है कि जो, अ, चाइल्ड है उसका क्या, अ, जेंडर होगा, उसका क्या सेक्स होगा। तो it is, it is based on the genetic makeup of the sperm. Now coming to question number 12, a child has blood group O. If the father has blood group A and mother has blood group B, work out the genotypes of parents and possible genotypes of the other offspring. ये बहुत आसान है। देखिए, जब हम बात करें कि बच्चा ओ ब्लड ग्रुप का है, अगर चाइल्ड ओ ब्लड ग्रुप का है तो वहाँ पर क्या पॉसिबिलिटी होगी, जो पेरेंट्स होंगे वो केवल हेटेरोजाइगस हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर होमोजाइगस होंगे, जैसे अगर ये स्थिति है, मान लीजिए हम फादर के केस में इसको मान रहे हैं आई ए ए, इसको मान रहे हैं, और मदर को ये मान रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कि इससे कभी भी ओ ब्लड ग्रुप नहीं आ सकता। तो कब आएगा O blood group? O blood group तब आएगा जब हमारे पास जो ए वाला होगा ब्लड ग्रुप वाला वो इस तरह से होगा और बी वाला इस तरह से होगा। तो देखिए अब इसमें सारे ब्लड ग्रुप पॉसिबल है। कैसे? पहले ये देखिए इसका और इसका कॉम्बिनेशन कर रहे हैं हम, तो ये पहला कॉम्बिनेशन आ जाएगा आई ए आई, दूसरा इसका और इसका कर रहे हैं तो दूसरा कॉम्बिनेशन आ गया आई आई। फिर हम इसका और इसका कर रहे हैं तो ये आ गया हमारे पास आई ए आई बी, और इसका और इसका कर रहे हैं तो it is I B I. तो देखिए ए ब्लड ग्रुप भी हो सकता है, ओ ब्लड ग्रुप भी हो सकता है, ए बी ब्लड ग्रुप भी हो सकता है और बी ब्लड ग्रुप भी हो सकता है। तो इसका मतलब है कि जब चाइल्ड का ब्लड ग्रुप ओ है तो उसका मतलब है कि उसके पेरेंट्स का जीनोटाइप क्या होगा, फादर का होगा आई ए आई और मदर का होगा I B I. Human beings have A B O type blood groups which are controlled by gene I. Blood group A has two different genotypes, that is I A I A and I A I. Similarly, blood group B has two genotype I B B and I B I. If the child has blood group O, the parents must have genotype I A I and I B I. Therefore, the possible phenotypes of other offsprings are, कौन से उनके जीनोटाइप और फिनोटाइप होंगे? अगर जीनोटाइप की हम बात करें तो उनके जीनोटाइप होंगे I A I, I A I B, I B I और आई आई। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर हो जाता है कि इसमें लगभग सभी ब्लड ग्रुप के बच्चे जो है वो पॉसिबल है, पर जो पेरेंट्स का होगा वो हिट्रोजाइगस होंगे। हिट्रोजाइगस का मतलब कि जो फादर है वो आई ए आई वाला होगा और मदर जो होगी आई बी आई वाली होगी। तो अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। Explain the following terms with example. तो जो टर्म्स हैं वो है codominance and incomplete dominance. Codominance का मतलब होता है बोथ आर इंडिपेंडेंटली डोमिनेंट, मतलब जब हमारे पास आई ए और आई बी, जैसे हमारे ब्लड ग्रुप इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है, जब हमारे पास सिचुएशन होगी आई ए और आई बी, तो ये ब्लड ग्रुप ना तो ए होगा ना बी होगा, ए क्या होगा, ए बी होगा। तो this is called as codominance. What is codominance? The alleles that are able to express themselves independently when found together in heterozygous condition or heterozygote. This phenomenon is called as codominance. जैसे हमारा जो A B O blood group है, उसमें से जो ए बी वाला जो ब्लड ग्रुप है वो कोडोमिनेंस का एग्जाम्पल है। क्यों कोडोमिनेंस का एग्जाम्पल है? क्योंकि यहाँ देखिए जब ये जीनोटाइप होता है तो हमारे पास ब्लड ग्रुप कौन सा होता है, ए बी होता है, मतलब ए भी एक्सप्रेस कर रहा है और बी भी एक्सप्रेस कर रहा है independently. This is called as codominance. Now coming to B, that is incomplete dominance. It is the phenomenon where none of the contrasting traits or characters in a pair are dominant. देखिए ऊपर वाले में दोनों डोमिनेंट है इंडिपेंडेंटली और यहां कोई भी डोमिनेंट नहीं है। An intermediate phenotype is produced and In F one hybrid the expression of a trait is fine mixture of the expression of two factors. देखिए ऊपर वाला जो हमने किया अभी ऊपर वाला उसका बिल्कुल अपोजिट है। क्या अपोजिट है? वहाँ पर दोनों डोमिनेंट है, यहाँ पर कोई भी डोमिनेंट नहीं है। देखिए एक हम स्नैपड्रैगन का एग्जांपल ले रहे हैं, तो स्नैपड्रैगन में दो टाइप के फ्लावर होते हैं बेसिकली, एक रेड और व्हाइट। पर जब इनकी जब हम क्रॉस करते हैं तो जो बीच में हमारे पास, अ, फ्लावर आता है, जिसमें जब, अ, हमारे पास जीनोटाइप आर स्मॉल आर आता है, तो वहाँ पर अगर डोमिनेंस का कंसेप्ट होता है तो ये फ्लावर होते हैं रेड। पर यहाँ पर जो हमारे पास फ्लावर बन रहे हैं वो कौन से बन रहे हैं, वो बन रहे हैं पिंक फ्लावर बन रहे हैं। तो देखिए जो हमारे पास फिनोटाइप आया वो इन दोनों के बीच का आया, इंटरमीडिएट आया। तो this is called as incomplete dominance. It is the phenomenon where none of the contrasting characters in a pair are dominant, an intermediate phenotype is produced in F one. तो देखिए रेड और व्हाइट का जब हमने क्रॉस करवाया एंटीरहीनियम जिस, जिसे स्नैपड्रैगन कहते हैं, तो वहाँ पर हमारे पास जो है पिंक कलर के फ्लावर आए जो कि रेड और व्हाइट के बीच में थे, तो इसको बोलते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 14 है, what is point mutation, give one example. Now the, the type of mutation in DNA, RNA और सेल्स जेनेटिक मटेरियल। मतलब डीएनए और आरएनए आपको वैसे ही पता है कि ये सेल का जेनेटिक मटेरियल है, उसमें म्यूटेशन कैसी mutation, in which one single nucleotide base is added, deleted और changed is called as point mutation. मतलब क्या हुआ कि ऐसी म्यूटेशन जो एक सिंगल न्यूक्लियोटाइड बेस के ऐड करने से, उसको डिलीट करने से या उसको अल्टर करने से, चेंज करने से जो म्यूटेशन होती है, that type of mutation is called as point mutation. जैसे एक एग्जांपल है sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia में, में क्या होता है, वहाँ बेसिकली देखिए जो नॉर्मल हीमोग्लोबिन जीन है उसमें एक जगह हमारे पास यहाँ पर जी ए जी है, तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ जी के सामने सी आएगा, ए के सामने टी आएगा और जी के सामने सी आएगा। अब इसकी जो एमआरएनए की स्टैंड बनेगी उसमें सी के सामने जी आएगा और टी के सामने ए आएगा, सी के सामने जी आएगा, तो इससे जो आरबीसी की शेप है वो नॉर्मल होगी क्योंकि यहाँ पे जीएलयू ग्लूटामिक एसिड बनेगा। पर अगर मान लिया जाए इसमें केवल एक चेंज हो जाए, देखिए ए की जगह हम देख रहे हैं यहाँ पे क्या आ गया, केवल टी आ गया, जैसे यहाँ ए है तो यहाँ क्या आ गया टी, तो ये चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, जो सिकल सेल वाला हीमोग्लोबिन है यहाँ टी था, यहाँ केवल क्या आ गया हमारे पास ए, ए आया, क्यों, क्योंकि यहाँ पे टी आ गया। तो अब देखिए सी ए सी का बना जी you ji M R N A पे, जब ये जी यू जी बना तो जहाँ बनना था ग्लूटामिक एसिड वहाँ क्या बन गया हमारे पास, वेलिन बन गई। तो ऐसा होने से केवल एक न्यूक्लियोटाइड बेस क्या हुआ यहाँ पे चेंज हुआ, ना ऐड हुआ ना डिलीट हुआ, केवल वो चेंज हुआ। तो उससे जो आरबीसी की शेप है वो चेंज होगी, that become sickle shaped, narrow हो गई। अब इससे क्या होगा, उसमें जो ऑक्सीजन होगी वो कम सप्लाई होगी, तो इस कंडीशन को बोलते हैं सिकल सेल अनीमिया। और बेसिकली ये जो चेंज आती है ये आती है beta chain of the haemoglobin में। तो इस तरह की म्यूटेशन को बोला जाता है पॉइंट म्यूटेशन। तो पॉइंट म्यूटेशन क्या होती है? पॉइंट म्यूटेशन ऐसी म्यूटेशन होती है जिसमें केवल एक न्यूक्लियोटाइड बेस या तो ऐड किया जाता है या डिलीट किया जाता है या चेंज किया जाता है। अब हम चलेंगे सेकंड लास्ट क्वेश्चन की ओर, that is question number 15। Who had proposed the chromosomal theory of inheritance? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको पता है in the year of 1902, uh, this, uh, Walter, Walter Sutton, Walter, it is Walter Sutton and Theodore Boveri, इन्होंने क्रोमोसोमल थ्योरी, uh, ऑफ इनहेरिटेंस को प्रपोज किया था इन द ईयर ऑफ 1902। तो in the year of 1902, uh, T Boveri and W Sutton has had proposed the chromosomal theory of inheritance. Now the last question of this chapter is mention any two autosomal genetic disorders with their symptoms. तो हमने दो, अ, ऑटोसोमल जेनेटिक डिसऑर्डर बताने और साथ में उनके सिम्टम भी बताने। तो एक मैं बताने जा रहा हूं आपको सिकल सेल अनीमिया और दूसरा डाउन सिंड्रोम, क्योंकि इनमें ऑटोसोम्स से अफेक्टेड या ऑटोसोम्स के कारण ये, अ, हमारे पास डिसऑर्डर्स होते हैं। तो सिकल सेल अनीमिया आपको पता है अभी हमने किया कि सिकल सेल अनीमिया में जो आरबीसीज होती है, एरिथ्रोसाइट्स होती हैं, उनकी जो शेप है वो कैसी हो जाती है, that become sickle shaped, जिसकी वजह से ऑक्सीजन कम जाती है। Now the second is these sickle shaped RBCs are easy to destroy, hence cause anaemia. जैसे नॉर्मल आरबीसीज के बजाय अगर हम सिकल सेल वाले आरबीसीज की बात करें तो सिकल सेल वाले जो आरबीसीज होते हैं उनको इजीली डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। जब आरबीसीज डिस्ट्रॉय हो जाएंगे तो आपको होता है कि ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट उतने बेटर नहीं होगा और इस कंडीशन को बोलते हैं anaemia. Now the last is Down syndrome. Down syndrome में आपको होता है ट्राइसोमी होती है, तो इसके जो सिम्टम्स होते हैं, एक तो जो हेड की बैक है that become flat, that is the flat back of the head, फिर broad flat face, big and wrinkled tongue, short statured with partially open mouth, palm is broad with characteristic palm crease, physical, psychomotor and mental development is retarded. तो देखिए डाउन सिंड्रोम में ट्राइसोमी होने के कारण क्या होता है, जो हेड है उसका जो बैक है वो फ्लैट हो जाती है, फेस जो है वो भी ब्रॉड होता है लेकिन फ्लैट होता है। टंग जो है वो बड़ी हो जाती है, रिंकल्ड होती है। आदमी की बॉडी जो होती है वो शॉर्ट स्टेचर की रही रहेगी, लेकिन उसका मुंह थोड़ा सा खुला रहता है। और पाम में क्रैक्स्टिक पाम क्रीज होती है, मतलब फोल्ड पड़ जाता है। और इसके अलावा क्या होता है कि उसकी ना तो फिजिकल डेवलपमेंट अच्छे से होगी, ना ही साइकोमोटर डेवलपमेंट होगी और ना ही मेंटल डेवलपमेंट उसकी अच्छे से होगी। मतलब physical, psychomotor and mental development will be retarded या is retarded. तो इस तरह से आज हमने इस चैप्टर को पूरी तरह से खत्म कर लिया। अब हम नेक्स्ट चैप्टर की बात करेंगे अगले वीडियो में। Thank you very much.